नमस्कार टीवी नियूस की खास खबर में आपका स्वागत है नोईडा पुलिस ने बच्चे के अपहरन की मामले में 30 साल के एक शक्स को गिरफतार किया है आरोप है कि शक्स ने मोबाइल वालेट पर UPI के माध्यम से फिरौती ली थी ऐसे में पुलिस ने उस तक पहुशने के लिए डिजिटल सबूतों का इस्तिमाल किया पुलिस ने 6 साल के बच्चे को बरामत कर परिजनों को सौप दिया है पुलिस जिट्टी कमिशनर अनिल कुमार यादत ने बताया कि 22 जून को बच्चा फेज 2 में नया वांस गाउंस से किडनेप किया गया था अपहरन करता उसे गुरूग्राम ले गए इसके बाद परिजनों की शिकायत पर पुलिस ने मामना दर्च कर जान शुरू की थी इसके बाद अपहरन करता ने परिजनों से 30,000 रुपे की फिरौती की मांग की थी रिपोर्ट के मताबिक बच्चे के पिता एक छूटा सा भोजना आले चलाते हैं अपहरन करता ने फिरौती के लिए जब बच्चे के पिता को फोन किया तो उसने पुलिस को जानकारी ना देने की बात कही थी वहीं अपहरन करता ने परिजनों से 2 किस्तों में 30,000 रुपे की मांग की थी साथ ही इन पैसों को फोन पे के जरिये भेजने के लिए कहा गया था